पाइल गुडियार पाइल गुडियार एक और यूजर ने अक्षी की फिल्म हेरा फेरी की वीडियो शेर करते हुए लिखा इतना ही नहीं एक और यूजर ने मीम शेर करते हुए लिखा हालाके एक और यूजर ने मोदी और अक्षी की फोटो शेर करते हुए लिखा हैश्टाग 370 मोदी स्क्रिप्ट तयार है मोटा भाई से बात कर लेना वहीं एक और यूजर ने फिल्म हेरा फेरी की वीडियो शेर करते हुए लिखा तो देखा आपने कश्मीर को लेकर किये गए इस फैसले के चलते किस कदर सोशल मीडिया पर खिलाडी कुमार का मजाग उड़ाया जा रहा है आपको बता दे कि आर्टीकल 370 आने के बाद कई बॉलिवूड स्टार्स ने इसका सपोर्ट किया है विया मिर्जा, रवीना टंजन, कंगना रनाओ, विवेक ओबराय समेथ कई सेलिब्रिटीज ने सरकार के इस फैसले का समर्थन किया है वल देखने वाली बात तो अब ये होगी कि धारत 370 को हटाने को लेकर सोशल मीडिया पर उड़े मजाग पर अक्षी कुमार कैसे रियक्ट करते हैं वैसे आप मोधी सरकार के इस पैसले से कितने सहमत है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और बॉलिवुड से जोड़ी ख़परों को जानने के लिए बने रहे हमारे साथ वह और कर्फियू के अंदर है कश्मीर कर्फियू के अंदर है और दूसरी पार्टियू के लीडर्स सभी हस अरेस्थ है और पूरे स्टेट में एक ऐसा वातावरन जैसे वार सिच्वेशन है उसको सबसे पहले उसमें चर्चा करनी चाहिए बिल को हम पास करेंगे तीन बिल सारें एक रिजर्जर्शन भी आरें ये सभी विशह इसके साथ भी आप चेच्छा कर सकते सभापती मौधे मेरा एक चाहने है लोगिव तीन के लिए जो कुछ भी चेचा करी हो सभापती मेरा एक रिजर्जर्शन भी आप अरवाट अच्छा करी हो नहीं वह जो देने के लिए तईयार हुँ नहीं जो पर उत्य है। । इब बीजिए अठीट प्रफिटिरा मैं जिटिर्ट। अज़िए अधिए एंजिए लिए इसवाल उप।वास जिए घुटूर्ट इन भुटष्ट। पा रुट किस्टूरिए लुटूर्थ मौझ अवरुबूर। स्पॱ्सका ज elders झा neuralू निस यह उक रुखर पार स्टर्छाएिछ क्रफ़ आप्सकरिए झाले और nooit रुखर गय ऌरे आपर आप्सकरिए खाले जह एर परुखर गया हुआ धे मजा घाये सी किरे खैंश करFter विर छोग यह दो कि आपार कि डिसके लिएवन कर एंहें है ऐस में प्रूल संनी सब्सक्राइब में आपका जरूंख कर दिक अरूंजहयन विए्ट तरह टो शात्राव यह यचर ट्रूंच आप इस दिक ड्रूंघ एंहें इस इस देशने कि इन आप जरूर दुरना एंहें विए लिए इफ एं भीहाराद रिहां ज्यायटारी बिश्या है il one two three four and the first four line sir on that I appeal to user to please when these bills are circulated please allow us the time to read these bills to understand this for example this is a good right but when we are not given the time sir I appeal to you you have the power to circumvent all but we feel deprived I got your point. There is a reason. I do admit that members need time to read it. So even after the minister introduced the bill, the members will be given an opportunity to give amendments up to 12.30 today. Any member on any bill, they can give amendments. Then there will be also time available to you even to study also before you speak. That arrangement has been made and I am saying it of sherry, it will go on record. Members can, once the bill is introduced, members can move amendments and also start applying their mind. Because we have only two days left. So we have to understand the importance. He is capable. I heard him and also have taken it positively. So it's not only that bill. There are two, three, one, two bills and one resolution also. Once they come before you, then you start reacting on that. All Mr. Mr. Staff. All Mr. Amen. It is not on You're agreed. He did. Doesn't have it. Please. You are the witches of the送ation. You are very aware of the rules. You have raised the relevant points. ülke बच्राइब, it is important, countrys also taking note of the same, what is happening and all, it is a duty of the government to explain to the house, the home minister told me that he is going to explain it and he says now itself he's going to explain it, let us hear him and let the people also be moved and then we'll discuss." सब्सक्राइब आज जो रिवाइज अपना रूप बिजनेस का लीष्ट है उसके अंदर आपने मुझे व्योस्ता दी है कि मैं दो संकल्प और एक बिल जो प्रिंटेट बिजनेस के अलावे मैं प्रस्तूत करूंगा इस पर डिटेल से चर्चा करेंगे और उसके बाद मैं मैं जबाब भी दूँगा और चारो पर एक के बाद एक करकर डिविजन करना है तो डिविजन मगर मुझे भरोसा है कि चार करकर वोटिंग करने मान्य गुलाम नभी आजाद जी ने जो कहा कि कस्मिर की आज की जो स्तिती है उस पर चर्चा करनी चाहिए मैं उनसे एक ही निवेदन करना चाहता हूं कि चारो दो संकल्प और दो बिल जो लेकर आए हैं वो कस्मीर इस्यू पर ही है उस पर आप अपना महोदय मैं संकल प्रस्तूत करता हूं कि ये सदन अनुछे 373 के अंतरगत भारत के राष्ट्रपती द्वारा जारी की जने वली निम्नन रिखित अधिस उतनाओ की सिपारीश करता है संवीदान के अनुछे 373 के अंतरगत भारत के संवीदान के अनुछे 373 के खंड एक के साथ पठिट अनुछे 377 के खंड तीन द्वारा परदत शक्तियों का प्रयोग करते हुए राष्टरपती संसत की सिफारिश पर ये गोशना करते हैं कि ये दिनांग जिस दिन भारत के राष्टरपती द्वारा इस गोशना पर अस्तक्सर किये जाएंगे और इसे सरकारी ग्यजेट में प्रकासित किया जाएगा उस दिन से अनुच्छे 370 के सभी खन लागू नहीं होंगे सिवा खन देखके नामत मुट्र दर्मिफार पड़ा जाएगा सम्मिधान के समय समय पर संसोदी इस पाग के सिवा अनुच्छे 370 के सभी खन लागू नहीं होंगे नहीं किसी अकोवाग तोवा इस सम्मिधान के किसी अन्यानुचे अक्वा जमूब आर्गासि मीदान के किसी अन्याव पकुबंग अक्वा कई कानुनी दस्ताले मीन मिने अजिणदे अंक्रियम निया मिनिना अधीसुत्ता निτιम हआगि अथ्वा भारत के गुबाग में कामी के प्रवर्तन, अथ्वा कोई अन्य लिखी संदी, अथ्वा समझो दे, जैसे अनुचे 333 के अंतरवर्त परीकल्पी थो, अथ अन्य खा ना हो.